तो इस सत्र में सभी साथियों का स्वागत है। आज हिंदी सत्र में हम निधि दीदी की शेयरिंग को सुनेंगे। दीदी आपका स्वागत है। निधि दीदी ने उनका फर्स्ट यूएचई वर्कशॉप जब कोरोना पीरियड में ऑनलाइन वर्कशॉप शुरू हुए थे तब किया था और तब से दीदी कंसिस्टेंटली अपने आप को मतलब एक्सप्लोर कर रही है। बहुत सारे एक्टिविटीज और प्रोजेक्ट में भी दीदी का मतलब पार्टिसिपेशन रहता है और मेजर जो ऑनलाइन और ऑफलाइन वर्कशॉप्स है वहाँ पे दीदी इस कंटेंट को पार्टिसिपेंट के साथ में शेयरिंग करते हुए इस कंटेंट को खुद में देखने का प्रयास भी कर रही है। जब भी जब भी निधि दीदी के साथ में कोई इंटरेक्शन होती है तो मैंने ये देखा है कि हमेशा काफ़ी मतलब एक सॉफ्ट और एक अपनेपन की उसमें भावना होती है। तो दीदी आपका स्वागत है, ओवर टू you.
जी भैया धन्यवाद। सभी को नमस्ते। मेरा नाम Nidhi Chirag Sachde है। मैं अभी डोंबिवली में रहती हूँ अपने हस्बैंड और बेटी के साथ, और मेरे इन लॉज और हम, हम अराउंड हैं। और मैं शिवाजीराव जोंधळे कॉलेज में as assistant professor in IT department अपनी सेवाएं दे रही हूँ। और मैंने जो फर्स्ट वर्कशॉप की वो जुलाई 2020 में इंट्रोडक्टरी वर्कशॉप, क्योंकि उसी ईयर में मैं जिस प्रीवियस इंस्टीट्यूट संजीवनी में थी वहाँ ये सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस हुआ था। और उसके बाद आ, मुझे लगा कि ये बहुत ही कुछ वैल्यूएबल है और सीधा सीधा लिविंग से रिलेटेड है और मेरे और मेरे स्टूडेंट्स के लिए इसका बहुत ही उपयोग बना रहेगा। तो उसके बाद मैंने हिंदी वर्कशॉप की और उसके बाद लगातार अम, कुछ वर्कशॉप्स में एज अ पार्टिसिपेंट, कुछ वर्कशॉप्स में एज अ वॉलंटियर काम कर पाई। और अब जब मैं देखती हूँ मुड़कर तो ये भी दिखता है कि कई सारे वर्कशॉप्स मुझे लगे जिसमें मैं एक एक शब्द की क्लैरिटी को अ, समझने का प्रयास कर रही थी। और अभी मुझे वो ध्यान आता है कि ये पूरा एक प्रोसेस था अ, और वो अ, लगातार चल ही रहा है। इसके साथ अ, अ, जब मॉर्निंग सेशन से जुड़ना हुआ, अ, मुझे बैच नंबर नहीं ध्यान है, पर मुझे याद है कि गणेश सर के साथ मॉर्निंग सेशंस हुए थे, तब मैंने सुनना शुरू किया था। और मैं जितना जितना सुनती थी उतना काफी सारे क्वेश्चंस अपने में देखती थी और सर से पूछती भी थी। और अ, आ, वो पूरी प्रोसेस जो कंटेंट समझने में और एक्सरसाइज समझने में लगी, वो बहुत जैसे एकदम अनजान से लेकर अभी थोड़ा थोड़ा समझ आने की स्टेट तक मैं लगता है मैं पहुँच पाई हूँ। अभ्यास एक आ, की बात करूँ तो आ, मैं से मैं को देखने का जो अभ्यास है, आ, तो आ, ये जो फर्स्ट स्टेप है कि सजग रहे और अपने में चल रही कल्पनाशीलता को देखें, तो आ, मुझे ध्यान है कि मैं एक दो बार सब्जेक्ट कंडक्ट कर चुकी थी और वर्कशॉप में एज अ वॉलंटियर किसी टीम में काम हो रहा था। अ, फिर भी जब ये मॉर्निंग सेशन शुरू हुआ तो मैं इस स्टेप को उतना समझ नहीं पा रही थी। अ, जो भी इच्छा जैसे वर्कशॉप के कंटेंट में होती है कि आए, मुझे घर खरीदना है, तो उतना मुझे बहुत ही ब्रॉड लेवल पर वो अ, जब पूछते थे या कुछ बात होती थी तो लगता था हाँ यार ये मेरी भी इच्छा है, इतना ही समझ आता था। फिर जैसे जैसे आगे बढ़े तो अ, वो थोड़ा थोड़ा होता गया काम कि मैं कल्पनाशीलता को भी देख रही हूँ। अभी भी डिस्टिंक्शन ऐसा नहीं करती हूँ अ, इच्छा विचार आशा को, पर अगर मैं प्रयास करूँ तो वो सेग्रीगेट कर पाती हूँ थोड़ा थोड़ा। पर पर्टिकुलरली इस बैच की बात करूँ तो मुझे लगता है कि काफी सारा ध्यान गया है। और ऐसा नहीं है कि मैं अगर अभी देख रही हूँ तो कंटिन्यूअसली देख पाऊंगी, पर जो टाइम्स है, जितनी बार पहले अगर वो कुछ दिन में दो तीन बार दिखता था, वो धीरे धीरे बढ़ता गया। और अभी देखूं तो अ, जब भी मेरा ध्यान आ जाता है कि मुझे अपने प्रति सजग रहना है तो देख पाती हूँ और वो फ्रीक्वेंटली हो रहा है। और पहली बात करूं तो जब ये समझ आने लगा था कि अ, कल्पनाशीलता को देखना है तो मैं अ, जब देख पा रही थी तो मैं सबसे पहले उसको बहुत ही रिएक्ट कर रही थी। तो पिछले दो तीन बैच से और इस बैच में भी पर्टिकुलरली ध्यान गया कि ये रिएक्शंस मेरे कम होते गए और प्रोसेस की तरफ ज़्यादा ज़्यादा ध्यान गया कि मुझे पहले देखना है, फिर उसे इवैल्यूएट करना है और फिर अगर सही है तो रखना है, नहीं है तो अ, मुझे कुछ ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ता, वो एटलीस्ट थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है। इतनी बात पर ध्यान गया। दूसरी स्टेप में इस क्षण में जो भाव है वो सहज स्वीकार्य है। तो ध्यान है कि पहले तो जब पूछते थे रिलेशनशिप या अपोजिशन तो मैं रिलेशनशिप ऐसे बहुत ही ऊपरी स्तर पर जवाब देने के लिए जवाब दे देती थी, पर उससे कोई अंदर वेरिफिकेशन हो रहा है ऐसा नहीं दिखता था, जो कि अब वो आ, आ, ध्यान में आ रहा है कि जब मैं वो चेक करती हूँ कि ये भाव कौन सा है, उससे आ, क्या अंदर चल रहा है, तो मैं वो देख पाती हूँ। तो उसका भी ड्यूरेशन भी बड़ा है और अ, वो महसूस भी होता है कि मैं ये भाव को चेक पर कर पा रही हूँ।
और मुझे अभी तो ऐसा लग रहा है कि अगर मैं हर बार ये पूछती रहूं कि सहज स्वीकार्य है या नहीं, तो स्वीकार्य भाव बहुत कम समय होते हैं। जो सहज स्वीकार्य नहीं है उनको ही चलाती रहती हूँ, पर शिफ्ट लेना चाहूँ निर्णय पूर्वक तो शिफ्ट ले पाती हूँ। इतने तक इस सेकेंड स्टेप में जर्नी हुई है। थर्ड स्टेप में आ, मैं आराम में रहती हूँ या सुखी हूँ, ये अगर बात करूँ तो आ, आ, वो भी थोड़ा आ, ध्यान आ रहा है कि ये जो कंफर्ट अपने आप में महसूस होता है जब मुझ में सही भाव चल रहे हो, तो आ, मैं बहुत हारमोनी में रहती हूँ, व्यवस्था में रहती हूँ, सुखी रहती हूँ। और आ, ये मोमेंट्स को मैं इंक्रीज करना चाहती हूँ, मैं उनको बढ़ाना चाहती हूँ। तो जब भी एक क्षण वो दिखाई दिया कि इस भाव से मैं सुखी हूँ, तो मैं अब नेक्स्ट मोमेंट के लिए प्रयास करती हूँ। पर पहले तो ये प्रयास ऐसे निर्णय पूर्वक मतलब जबरदस्ती से होता था कि नहीं अभी यही अच्छा लग रहा है तो इसी को चलाते हैं। तो वो कॉन्ट्रडिक्शन अभी कम हुआ है कि जिस भाव के साथ सुखी हूँ उस भाव की निरंतरता नेक्स्ट मोमेंट भी करना चाहती हूँ और सहजता से शिफ्ट हो पा रही हूँ। इसके कुछ एग्जाम्पल्स मैं दूँ तो आ, मुझे अभी ध्यान है कि रिसेंटली हम वर्कशॉप में थे यशवंत भैया के साथ, और आ, घर पर मेरी बेटी थी और मेरे पापा आए थे उसका ध्यान रखने के लिए। तो आ, मैं बात करती थी उनसे कि कैसे सब चल रहा है घर पर, और हर ब्रेक में सुबह शाम को मुझे पूरा ऐसे लगता रहता था कि आ, मुझे ध्यान रखना है उसका। और अगर उसका कुछ काम जैसे उसको क्लास में पहुंचाना है पर पापा ने कहा कि नहीं वो आज क्लास नहीं गई है, तो मैं बहुत अपसेट हो जाती थी कि मैं इतना लिख कर आई थी, बता कर आई थी क्या क्या कौन से दिन करना है, फिर भी आ, इनको वो इम्पोर्टेंट नहीं लग रहा है। मैं इसीलिए उसको साथ नहीं लेकर आई कि आ, उसका ये सब मिस ना हो करिकुलम, और इनको तो कुछ ध्यान ही नहीं आ रहा है। तो मुझे ये ध्यान आया कि आ, सुपर मतलब ऊपरी ऊपरी स्तर पर ना मुझे लगता था कि इनके साथ तो मैं रिलेशनशिप की फीलिंग देख ही पाती हूँ, उनके साथ तो मेरा सेट ही है। वो इस बार इतना ध्यान गया कि आ, जब मेरा स्लिप हो जाता है अपने भाव के प्रति, उस समय मैं बहुत ही क्लोज व्यक्ति के लिए भी विरोध का भाव चलाती रहती हूँ और उससे मैं बहुत अपसेट होती हूँ, उससे मैं बहुत कॉन्ट्रडिक्शन में आती हूँ। फोर्थ स्टेप की तरफ आऊँ तो जो भाव चल रहा है उसका निर्णय कौन लेता है। जब मैं बैठकर केयरफुली उसको ऑब्जर्व करती हूँ तो मुझे ध्यान आता है कि मैं खुद ही हूँ जो निर्णय ले रही हूँ। Other most of the times जब भी कुछ अनकंफर्टेबल पार्ट हो रहा हो तब मुझे लगता है कि उन्हीं की वजह से हुआ है।
तो जैसे ये एग्जाम्पल मैं दे रही थी पापा का, और आ, कुछ हैं व्यक्ति जो आ, पापा के साथ एसोसिएटेड हैं, तो उनके कुछ व्यवहार से आ, पापा को परेशानी हो रही थी और ये मुझे दिख रहा था कि ये पापा के लिए ठीक नहीं है, पर वो उनके साथ बहुत कंफर्टेबल बने रहे। और मैं कहती थी कि इससे आपकी तबीयत को नुकसान हो रहा है, आपकी फिजिकल फैसिलिटी को नुकसान हो रहा है, पर आ, पापा कह रहे थे कि नहीं, हर इंसान में कुछ पार्ट ठीक होता है, कुछ पार्ट ठीक नहीं होता है, तो मैं दोनों तरफ ध्यान रखता हूँ। पर मुझे इस बात से इतना विरोध हो रहा था और एक पूरा दिन मुझे ध्यान है कि मैं अपसेट रही थी कि, और ऐसा कंक्लूजन निकाल रही थी कि मेरे जो भी इश्यूज हो रहे हैं अभी इस समय पर, वो उसी व्यक्ति की वजह से है। तो पूरा समय मैं उन पर ही अ, वो डाल रही थी। शिफ्ट मैं लेना चाहती थी पर मैं ले नहीं पा रही थी। मैंने अपने आप को बहुत बार पूछा कि ये तुम्हारे लिए कंफर्टेबल है, तो कंफर्टेबल नहीं है, पर मैं शिफ्ट नहीं ले पा रही थी। तो अब अगर इसे फिफ्थ स्टेप से रिलेट करूँ तो मुझे ध्यान आता है कि ये जो निर्णय मैं लेती थी ना कि ये अ, चलाना है मुझमें, ये काफी सारा मान्यता के आधार पर ही था। और अब मुझे ये रिलेट होता है जब मैं वर्कशॉप की थी तो मुझे ध्यान है कि मैं सबको कहती थी कि प्लीज यूएचवी की वर्कशॉप कर लो, ये बहुत अच्छी बात है। आ, फिर जब मैं मॉर्निंग सेशन के कुछ बैचेस में पार्टिसिपेट कर रही थी तो मुझे लग रहा था कि बस यही अल्टीमेट बात है। और फिर इस बैच में मेरा एक क्वेश्चन बना अपने आप में कि आ, मतलब किसी को अगर कहना है तो क्या बोलना चाहिए, आप यूएचवी की वर्कशॉप करो या आप मॉर्निंग सेशन करो, दोनों अलग अलग क्यों हैं, हम एक ही साथ कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बना था और मैं सोच रही थी कि मैं इस पर देखती हूँ कि क्या आंसर मिलता है। तो अब मुझे ऐसा ध्यान आया कि मॉर्निंग सेशन की एक्सरसाइजेस की वजह से मैं अपने प्रति अवेयर हो पाती हूँ और जो शिफ्ट लेना चाहती हूँ मैं उसके लिए पूरा कंटेंट का आधार है। तो आ, ये जो मुझमें अपोजिशन चल रहा था आ, कि मैं उस व्यक्ति को डाउट कर रही थी, तो ये ध्यान में आया कि वो इंटेंशन की क्लैरिटी ना मुझे अपने पर है ना उस व्यक्ति पर है। और जो मैं उनका इवैल्यूएशन कर रही हूँ वो भी कई सारे बॉडीली आधार पर ही है या फिर फिजिकल फैसिलिटी के आधार पर ही है। ये सब का आधार मैं ले रही हूँ और मैं चला रही हूँ कि नहीं मैं तो राइट हूँ, वो रॉन्ग है। तो इस स्टेप फाइव के साथ मैं देख पाई कि जो मैं निर्णय लेती हूँ वो मोस्टली मान्यता के आधार पर होते हैं।
कई सारे प्रयासों के बाद मैं जब वो आ, समझ का आधार ठीक से अपने आप में ले पाती हूँ तो फिर शिफ्ट हो पाता है सही समझ के आधार पर। पर इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो भी बहुत कम है। पर अब ये अच्छी बात हुई कि मान्यताओं की तरफ ध्यान जा रहा है। और पहले मुझे लगता था कि आ, कितनी सारी मान्यता है, आ, ये मैं कैसे रिजॉल्व कर पाऊँगी, बहुत बड़ा बैग है, कब इसको खाली करेंगे। और मुझे बहुत जल्दी थी कि बस एक बार का ये हो जाए, बस एक बार मैं सुखी हो जाऊँ तो ठीक हो जाएगा सब। तो अब वो ध्यान आ रहा है बार बार की प्रोसेस की तरफ भी ध्यान देना है। और इस पर्टिकुलर मॉर्निंग बैच में मेरा इस बात पर ध्यान गया कि जब वो ठीक हो रहा है तब भी ध्यान देना है और जब ठीक नहीं है तब भी ध्यान देना है। पहले तो ज्यादातर ठीक नहीं होता था तब बहुत अटेंटिवली ध्यान जाता था क्योंकि वो अनकंफर्ट बहुत फील होता था। अब कुछ प्रयास हो रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हर बार जब ठीक होता है तो मैं ध्यान दे पाती हूँ, पर ये बात बनी रहती है कि मुझे ध्यान देना है जब चीजें ठीक भी चल रही हो मेरे में। तो ये एक अ, अच्छी बात बनी इस बार के लिए। स्टेप सिक्स में आऊँ तो कौन सा भाव स्वीकार्य है, संबंध का या विरोध का, व्यवस्था या अव्यवस्था का, सहअस्तित्व या संघर्ष का। तो ए मैं बात करूँ तो मैं जब जब भी ट्रस्ट के फीलिंग के साथ होती हूँ, रिस्पेक्ट की फीलिंग के साथ होती हूँ, ग्रेटिट्यूड की फीलिंग के साथ होती हूँ, तो मुझे ध्यान है कि मैं बहुत कंफर्टेबल होती हूँ। और जब मैं अ, उस सहज स्वीकार्य के भाव के साथ कंटिन्यूटी में काम करना चाहती हूँ तो फिर अ, मेरा वो प्रोसेस एक ठीक बना रहता है। जैसे ये कृतज्ञता का भाव है तो मेरा ध्यान गया कि अ, जब भी वो कंप्लीट पिक्चर मुझे दिखता है कि जो वो कर पाए और जो वो नहीं कर पाए, ऐसा अगर ध्यान गया और कंप्लीट पिक्चर पर ध्यान गया, संबंध पर ध्यान गया, तो फिर मैं स्टेप्स लेती हूँ उस संबंध में कि मैं कुछ आगे काम करूँ। जब भी उसमें फ्लक्चुएशंस होते हैं तो मैं भी असहज होती हूँ और उस असहजता के साथ मैं उस व्यक्ति का रिस्पॉन्सिबिलिटी भी छोड़ देती हूँ कि मेरे से नहीं होगा, मुझसे अपना ही नहीं संभल रहा, मुझे इनका भी नहीं करना है। तो ये ध्यान गया मेरा कि जब जब मैं ये क्वेश्चन पूछती हूँ संबंध का या व्यवस्था का या सहअस्तित्व का, तब उस अकॉर्डिंग शिफ्ट भी ले पाती हूँ। व्यवस्था समझने में भी मुझे बहुत सारा टाइम लगा है, अभी भी मैं समझ पाई हूँ ऐसा नहीं है, पर कुछ कुछ ग्लिम्स मुझे मिले व्यवस्था के इस पर्टिकुलर मॉर्निंग सेशन में। अ, और ये जो मुझमें परेशानी बनी रहती थी कि नेचुरल कैलामिटीज हो रही हैं, अब पता नहीं हमारा क्या होगा, अ, ये सब वरीज बने रहते थे। तो अब जब सहअस्तित्व का ध्यान जाता है, और ये सहअस्तित्व का ध्यान मुझे ये लग रहा है कि तभी जाता है जब मैं सेशन में पार्टिसिपेट कर रही होती हूँ।
तो जब भी ये कंटेंट शेयर करती हूँ, सुनती हूँ, तो मेरा सहअस्तित्व की तरफ ध्यान जाता है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि ऑल द टाइम मुझे जो काम करना चाहिए वो यही है कि मैं ये पूरे जो प्रपोजल्स है जो हम वर्कशॉप में सुनते हैं इनको बार बार अपने में रन करूँ। और जब मैं दूसरों के साथ शेयर करती हूँ तब मेरा बहुत ही अच्छे से ध्यान जाता है, क्योंकि उस समय बाकी कुछ कंटेंट अपने में बहुत ही कम चल रहा होता है, चल रहा होता है लेकिन बहुत कम। तो इसीलिए अब सिक्स स्टेप सिक्स ए और बी के साथ मुझे लगता है कि आ, मुझे काम करना है। और इसीलिए सेवन स्टेप में कि आ, जब मैं संबंध व्यवस्था या सहअस्तित्व के साथ होती हूँ तो मैं सुखी रहती हूँ। ये आइडेंटिफिकेशन हो पा रहा है, ये ध्यान आ रहा है। और वो जो पहले बहुत ऊपरी सतह पर था वो अब वेरिफिकेशन के लेवल पर धीरे धीरे आ रहा है। और इसीलिए सेवन स्टेप बी के लिए मुझे लगता है कि मेरा निर्णय जब भी पूछती हूँ कि करना है तो दिखता है कि मुझे ये काम करना है ताकि मैं निरंतर आराम में रह सकूँ, संगीत में रह सकूँ और सुखी हो सकूँ। और ये पूरी प्रोसेस ही मुझे वो दे सकती है। एक हाथ दो बार मुझे जब ये लगता था कि बाप रे बहुत सारा काम है तो मैं परेशान हो जाती थी, पर सहअस्तित्व की तरफ ध्यान जाता था तो ये लगता था कि यही पूरा डिजाइन है, यही पूरा प्रोसेस है और मुझे इसके थ्रू जाना है। तो और उसके लिए जो प्रोविजन बना है, इतना ये मॉर्निंग सेशंस मिल रहे हैं, अपॉर्चुनिटीज मिल रही है कि कंटेंट का शेयरिंग हो, डिस्कशन हो, जो सभी अभी प्रिपेयर कर रहे हैं उनके साथ जब भी बात होती है तो जब मैं अपनी पिछली जर्नी को देखती हूँ तो ध्यान आता है कि आ, कितना सारा डिस्टर्ब्ड हो सकता था अगर ये पूरी प्रोसेस मैं नहीं करती, पर अभी कितना प्लेस हो रहा है। बाहरी व्यवहार में भले ही वो हर एक को नहीं नजर आता हो, पर मेरे अंदर वो एटलीस्ट प्लेस होता जा रहा है। ये मेरे लिए बहुत उपयोगी रहा है। इसके साथ अभ्यास दो की तरफ जाऊं तो ये जो फर्स्ट स्टेप है, मैं हूँ और शरीर भी है, तो इस बार वो अटेंटिवली ध्यान ऐसे गया कि मैं अपने आप को रिकग्नाइज कर सकती हूँ और शरीर को संवेदना के आधार से देख सकती हूँ। तो वो अलग अलग जब भी प्रपोजल के माध्यम से, जब भी मॉर्निंग सेशन के माध्यम से जाती हूँ तो देख पाती हूँ। पूरा दिन में जब रुकती हूँ, पूछती हूँ कि मैं हूँ, तो मिलता है जवाब। शरीर की भी बाकी एक्टिविटीज पर ध्यान जाता है, इतना ध्यान गया है। पर ये पूरा टाइम बिल्कुल भी नहीं है। प्रपोजल के माध्यम से जब भी वेरीफाई करने का प्रयास करूँ तभी ध्यान आता है। और ये जो शरीर के और मैं के बीच में जो स्टेप टू है, आदान प्रदान है, इस पर भी थोड़ा सा ध्यान ज्यादा गया है इस पर्टिकुलर बैच में। अ, मैं अवेयर ज्यादा हो रही हूँ अपने लिए भी और शरीर के लिए भी। और ये जो इंटरेक्शन हो रही है उसको रुक कर मैं आप मतलब जब पहले कुछ बैचेस में मैंने ये प्रयास किया था कि मैं अपने आप को पूछती थी कि रुको, अम, क्या हो रहा है देखो और फिर आगे बढ़ो, या फिर चलती थी तो बोलती थी कि अ, रुको, अ, आगे का देखो, तुम ही ले रही हो अ, कुछ डिसीजन या कुछ और हो रहा है, तो वो बहुत बहुत ही कम हो रहा था। अ, पर अब मुझे लगता है कि स्टेप थ्री के साथ मैं इस निर्णय को देख पाती हूँ कि क्या संकेत देना है, किस संवेदना को पढ़ना है। और अम, इसके लिए मुझे अ, कुछ एग्जाम्पल्स जैसे याद आते हैं। जब अ, मतलब सेशंस में थी, फेस टू फेस वर्कशॉप में, तो अ, ऐसा अभ्यास है मेरा ज्यादा बोलने का, तो सुबह मैं ब्रेकफास्ट कर लेती थी और दो घंटे के बाद मुझे लगता था कि बहुत भूख लग रही है, तो वो ध्यान जाता था कि अ, मैं मतलब कुछ बोल रही हूँ सेशन में और उसी समय मैं अ, इस अ, संवेदना को भी पढ़ रही हूँ कि बहुत भूख लग रही है, और मैं उसी का एग्जाम्पल भी दे रही हूँ पार्टिसिपेंट्स को। तो ये अ, मुझे लगा कि कितना अ, जो हमारे में चल रहा है वो कितना डायरेक्टली बाहर आ रहा होता है, और अ, वैसे ही हम संकेत देते हैं शरीर को, यही बोलना है, यही करना है। तो ये ऑब्जर्वेशन इस बार काफी ठीक हो पाया। जो चौथी स्टेप है कि मैं संवेदना से अलग होते हुए भी संवेदना को पढ़ पाती हूँ और मैं शरीर से अलग हूँ, ये स्टेप मेरे लिए सबसे ज्यादा चैलेंजिंग रहा है थ्रू आउट ये एक्सरसाइजेस। और अभी भी मुझे लगता है कि मैं इसको बहुत अलग से नहीं देख पाती हूँ। कभी कभी मैं संवेदना में इतना इनग्रॉस्ड हो जाती हूँ कि मुझे लगता है कि ये सब मेरे ही साथ हो रहा है। कभी कुछ दर्द हो रहा हो, कभी कुछ एक्सपीरियंसेस आ रहे हो ट्रैवलिंग के समय, तो मुझे लगता है कि बस ये मेरे साथ होगा और आ, बस अगर शरीर को कुछ हो गया तो मुझे भी कुछ हो जाएगा, ये लगता ही रहता है। और वो एक अंडरलाइन बना ही हुआ है मुझमें, इतना बस ध्यान गया है। मैं चाहती हूँ कि वो मैं अलग कर पाऊँ, पर उतना आ, मेरी तरफ से एफर्ट नहीं मैं ली हूँ कि मैं इसको अलग अलग देखूँ, आ, कि मैं अलग हूँ और शरीर अलग है और वो डिस्टेंस है।
फिफ्थ स्टेप इस आ, पूरी एक्सरसाइज में मेरे लिए बहुत ही आ, अच्छा स्टेप बना रहता है हर बार। आ, और इस बार भी उसका बहुत अच्छे से मैं रन कर पाई बाह्य परिस्थिति का प्रभाव। तो संवेदना का स्रोत अगर दूसरे का व्यवहार है तो आ, जैसे मैं उसको पढ़ती हूँ, उसको अर्थ देती हूँ और फिर प्रभावित होना और प्रतिक्रिया करना, इन बातों को मैं देख पाई। जैसे जब भी कोई अप्रिशिएट करता है तो वो वर्ड्स आते हैं, तो इस बार मैंने वो ट्राई किया कि मैं अगर स्टेप वाइज जाऊँगी तो वर्ड्स आए, फिर उसको मैंने एक अर्थ दिया, फिर मैं प्रभावित हुई, फिर मैंने मेरा पूरा इंटरेक्शन ही चेंज हो गया, बॉडी लैंग्वेज चेंज हो गया, वर्ड्स चेंज हो गए और मुझमें फिर वही चलता रहा। ये बात ध्यान में आई। और जब किसी ने डांट दिया तो उस समय भी मैं बहुत प्रभावित हुई। तो पहले मुझे लगता था कि डांटने की वजह से मैं ज्यादा प्रभावित होती हूँ। इस बार ध्यान गया कि जब अप्रिशिएट करते हैं तब भी मैं उतना ही प्रभावित होती हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये तो नॉर्मल है, क्वाइट नेचुरल है कि वो इतना कह रहे हैं तो मैं तो प्रभावित होंगी ही प्रशंसा की वजह से। लेकिन जो डांटना है, गुस्सा करना है, वो तो बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये डिफरेंस ध्यान आया कि मैं प्रभावित होती रहती हूँ। फिर बाहर की परिस्थिति का भी मुझे बहुत परिणाम होता है। ठंड हो गई तो मैं काफी टाइम यही सोचती हूँ कि मुझे बहुत ठंड लग रही है, मुझे बहुत ठंड लग रही है। बारिश का भी प्रभाव होता है, आ, मौसम बदलते हैं। इस बार गर्मी भी बहुत ज्यादा थी तो मुझे वो ध्यान आया कि मेरे पर बहुत प्रभाव पड़ रहा है। तो ये सब आ, अभी रिकॉल होता है कि बाहरी परिस्थिति का मुझ पर परिणाम होता है और मेरे निर्णय उसके अकॉर्डिंग बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो जाते हैं। और शरीर में जो घटना हो रही है, जैसे सिर दर्द का है तो उसका भी ये एक एग्जाम्पल है। सिर दर्द से लेकर कई सारे अलग अलग जो इंजरी या कुछ हुआ इस बार पूरी एक्सरसाइजेस में, उनकी तरफ मेरा ध्यान गया और ये ध्यान आया कि अब मैं वो थोड़ा उसमें सेटल हुई हूँ, थोड़ा सा शरीर के उस पर्टिकुलर मामले में। इस बार जो मेरे लिए आइडेंटिफाइंग रहा वो था ये कल्पनाशीलता का प्रभाव। तो ये इनपुट मुझे लगता है कि इससे पहले बैचेस में मुझे ध्यान ही नहीं गया था। पहले तीन पर बहुत जल्दी ध्यान जाता था, इस बार वो कल्पनाशीलता भी मेरी संवेदना का स्रोत है। तो मैं फ्लाइट में ट्रैवल कर रही थी तो मुझे ध्यान है अभी बस उसने टर्न ही लिया था, नॉर्मल स्पीड में थी पर मैं उससे ही पहले इतना बेचैन हो गई थी कि अब वो फास्ट जाएगी और मुझे बहुत डर लगेगा। तो वो बाहर होने से पहले मुझमें जो हो रहा था उसकी वजह से बहुत अनकंफर्ट हुआ। और ऐसे कई सारे इंसिडेंट्स में मुझे ध्यान आया कि मैं पहले ही उस सिचुएशन को ऐसे बहुत बढ़ा लेती हूँ अपने आप में, और फिर जैसे तैयारी रहती हूँ कि अब बस ये होने वाला है और मेरा तो अपसेट होना, दुखी होना, विचलित होना ये तो क्वाइट ऑब्वियस है। ऐसा आ, मुझे ध्यान आया कि इतना हुआ है। फिर मैंने स्टेप सिक्स ए के इसमें वो आ, मतलब प्रयास किए इस बार की जब मैंने ये सब पढ़ा स्टेप वाइज तो जिस मोमेंट प्रतिक्रिया करना था उस मोमेंट क्या मैं शिफ्ट हो पाई। अ, थोड़ा वो ध्यान गया। जैसे ये कल्पनाशीलता का मैं कहूँ तो मैं उस फ्लाइट के एक्सपीरियंस में इतना डिस्टर्ब हो रही थी कि मैंने वो निर्णय लिया कि अब मुझे ये कंटेंट नहीं चलाना है कल्पनाशीलता में। तो बाजू में एक लड़की बैठी थी, मैंने उससे बात करना शुरू कर दिया और उसको सब पूछा आप कहाँ से हो, क्या करते हो। तो मैंने वो कंटेंट चेंज किया, पर मुझे ये ध्यान आया कि ये दूसरे का व्यवहार, बाहर की परिस्थिति, शरीर में घटना और कल्पनाशीलता, ये चारों में एक गड़बड़ हो रहा है तो मैं दूसरे की तरफ शिफ्ट लेती हूँ और अपने आप को डाइवर्ट करने का प्रयास करती हूँ। जो एक्चुअल शिफ्ट होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है और उससे मैं कुछ थोड़ा अपसेट हुई कि ये नहीं हो पा रहा है। पर ये अच्छा बना रहा कि ये पूरे आठ दिन मुझे जो वर्कशॉप में मिले ये और यू एच वी थ्री का जो आठ दिन था वो बहुत अच्छा टाइम मेरे लिए बना रहा कि कंटेंट भी चल रहा है और मैं अपने आप के लिए अवेयर भी हो रही, तो वो मैं सब लिख पा रही थी। तो ध्यान आया कि जब मैं लिखती हूँ तो लॉजिकली एटलीस्ट मैं शिफ्ट दे सकती हूँ। ये काम बहुत अच्छे से हो पाया और मैं अपने लिए आश्वस्त हुई कि एटलीस्ट लॉजिकली भी सेट हो रहा है तो ठीक बात है, जो सही है उसके अर्थ में एटलीस्ट जर्नी शुरू तो हुआ है। ये इस बार का अच्छा से बना रहा। और सेवन स्टेप के लिए तो मुझे लगता है कि मुझे कई बार ऐसे महसूस होता है कि ये नीड बन रही है कि मुझे समझना है। फिर कई बार मैं शिफ्ट होती हूँ कि पहले ये जो मान्यता वाला कार्यक्रम है इसको पहले सेट कर लूँ, फिर सहअस्तित्व को समझने में प्रयास करेंगे। फिर कभी कभी लगता है अगर मैंने सहअस्तित्व को समझ लिया तो शायद ये उतना सारा मान्यता ड्रिवन जो जीना है वो चेंज हो जाएगा। तो ऐसे सब चलता रहता है। कभी कभार बहुत एक्यूट नीड महसूस होती है कि मुझे शून्य को समझने के लिए प्रयास करना चाहिए। बाकी अदर टाइम्स इतने सारे मान्यता से मैं गवर्न होती हूँ कि मुझे लगता है कोई बात नहीं, अभी बहुत समय देख लेंगे बाद में। ये ध्यान आया है। तो अभ्यास एक और अभ्यास दो को मैं अगर देखूं तो आ, अभ्यास एक ही स्टेप्स पर ध्यान जा रहा है। अभ्यास दो में स्टेप फोर थोड़ा मेरे लिए अभी भी चैलेंजिंग है। सेवेंथ पर भी मैं बहुत फ्लक्चुएट होती रहती हूँ, पर बाकी स्टेप्स में थोड़ा थोड़ा पहले से गति बना है। और इसीलिए अब मुझे ये ध्यान आता है कि जब मेरा पार्टिसिपेशन मॉर्निंग मीटिंग में कभी किसी वजह से कम हो गया तो उसका प्रभाव तुरंत ही मेरे जीने में आता है। और जितना मैं अटेंटिवली इसमें बनी रहती हूँ, एफर्ट लेती हूँ, उतना मेरे लिए वो बहुत फलस्वरूप अच्छा बना रहता है। आ, सुख स्वभाव है या प्रभाव, इस बात पर देखूं तो प्रपोजल के रूप में लगता है कि सुख स्वभाव बन सकता है और उसके कुछ ग्लिम्स मिले हैं, वो कुछ बार दिखा है, पर इसके लिए पूरा शिफ्ट नहीं हो पाया है अभी भी। आ, जब भी मैं ऐसे प्रयास करती हूँ कि मुझे अब आज बैठना है, मैंने यू एच वी थ्री में ये कमिटमेंट दिया था कि मैं हर रोज एक घंटा बैठूंगी, और वो मुझे लगा कि नहीं बस ये मैं कर ही पाऊंगी। जब मैं घर आई तो मैं इतना जल्दी शिफ्ट हो गई जो पहला लिविंग है उसमें, कि मेरा कार्यक्रम पूरा बाहर का ही बना रहा। और जब जब भी मुझे याद आया कि मैंने तो कमिट किया था कि मैं अपने आप में बैठूंगी, ध्यान दूंगी, तो मुझे अब वो करना चाहिए, तो मैंने जब प्रयास किया तो मैं इतना वो उससे प्रभावित हो गई जो कल्पनाशीलता में चल रहा है, तो मैंने इंटरव्यू सुनना शुरू कर दिया यूट्यूब पर। और वो इतना क्विकली हुआ कि मुझे ऐसे लगा जैसे मैं किसी वॉर में जा रही हूँ और अब नहीं फेस कर पा रही हूँ, तो मैंने छोड़ दिया और मैं चली गई वहां से। इतना वो बना रहता है। पर आ, मुझे लगता है कि वो टाइम दीदी ने, शर्मिला दीदी ने एक बार सेशन में कहा था कि थोड़े समय से शुरू कर सकते हैं, तो मैं अब ये आ, बात पर देख रही हूँ कि थोड़े समय से पांच मिनट से शुरू करते हैं, तो वो अभी थोड़ा थोड़ा बन पा रहा है कि मैं कोई काम कर रही हूँ जैसे जिसमें बहुत फिजिकल मूवमेंट नहीं है, आ, कुछ कर रही हूँ, हाथ चल रहे हैं, तो उस समय मैं अगर ये निर्णय ले लूँ कि ये काम तो अभी बाद में भी किया जा सकता है, पांच मिनट रुक जाती हूँ, यहाँ पर मैं बैठी हुई हूँ, काम कर रही हूँ, काम को पांच मिनट के बाद भी कर सकते हैं, बैठ जाती हूँ, अपने आप को देखती हूँ, तो वो कुछ मोमेंट्स के लिए हो रहा है, दो तीन मिनट तक चल रहा है। तो ये जो सुख स्वभाव है इसके लिए मुझे प्रयास करना होगा, इतनी बात ध्यान में आई है। और ये हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी भी दिख रही है। और जहां से शुरू हुआ था अभी तक देखूं तो जितने भी मोमेंट्स हो पर वो बने हैं, वो कंड्यूसिव पार्ट मेरे में बना हुआ दिखता है।
और ये जो फिफ्थ पॉइंट है, सुख स्वभाव के रूप में दिखता है, तो उसको सुनिश्चित करने के लिए कार्यक्रम अगर देखूँ तो अभी भी अनुकूल प्रभाव के लिए ही कार्यक्रम चल रहा होता है। जो दो तीन मिनट का कार्यक्रम है वो, और जो वॉलंटियरिंग की एक्टिविटी है वो, उसके लिए कार्यक्रम जब करती हूँ तो वो ठीक बैठता है। तो मेरे में ये मान्यता है कि जब भी मैं वर्कशॉप में शेयरिंग करूँगी तब मैं ज्यादा ध्यान दे पाऊँगी। तो मुझे लगता है कि ठीक है, इस मान्यता के साथ ही सही मुझे आगे बढ़ना है, क्योंकि जब तक ये पूरा देखना नहीं होगा तब तक तो कंटिन्यू करना पड़ेगा। इसीलिए ये ये मान्यता के साथ गवर्न होना अच्छी बात है। फिर ये आ, आ, जब भी गणेश सर से बात होती है, यू एच वी थ्री की वर्कशॉप में बात हुई थी, तो वो प्योर ऑब्जर्वर की स्टेट पर भी आ, मुझे लगता है कि वो मेरे लिए बहुत डिजायरेबल है। अब मैं सिर्फ एक आ, रखती हूँ एग्जाम्पल। इस बार मैं ट्रैवल जब कर रही थी, दो वर्कशॉप थी बैक टू बैक, तो मैं एक व्यक्ति से मिली जो बहुत ही हाईली क्वालिफाइड थे, बहुत ही बड़े पोस्ट पर थे, उनका यूएचवी से लगाव भी था। तो मैं बहुत ही प्रभावित हो गई उनके साथ कि आम, और फिर मुझे ऐसे पूरा टाइम ऐसे लगता था कि कितना अच्छा है कि अगर ऐसे ही लोग मेरे आसपास हो तो तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे ही लोगों के साथ रहना चाहिए, जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ ये सब नहीं हो पाएगा। तो वो इतना गवर्न कर रहा था। फिर मैंने सोचा कि इसको थोड़ा देखते तो हैं वो प्योर ऑब्जर्वर की स्टेट से कि ये रिजॉल्व होता है क्या, इस, इस इतना किसी के प्रभाव में आना। तो मैंने वो सब लिखा, लॉजिकली लिखा कि क्यों प्रभाव हुआ, किन किन बातों की वजह से मुझ में प्रभाव आया, वो डिटेल में लिखा। फिर मैंने उधर लिखा शिफ्ट, प्योर ऑब्जर्वर अगर मैं होती, मतलब प्योर ऑब्जर्वर की स्टेट से मैं देख पाती तो क्या शिफ्ट होते, वो भी लिखे। ये पूरा प्रोसेस आधे घंटे चला। फिर आधे घंटे के बाद जब मैं अनअवेयर हो गई तो मुझे ध्यान आया कि फिर मतलब थोड़ी देर के बाद ध्यान आया कि मैं वापस शिफ्ट हो गई हूँ। तो प्योर ऑब्जर्वर की स्टेट में होकर मैंने किया या लॉजिकली सेट किया, वो मुझे दिखा कि ये लॉजिकली सेट हुआ है। पर ये आ, मुझे लगता है कि निर्णय मुझे बनाए रखना है कि मुझे प्योर ऑब्जर्वर की स्टेट में रहकर इसे रिजॉल्व करना है। तो उसके अर्थ में पूरे दिन में जो जो भी इंटरेक्शंस हो वो ऐसे हो कि वो यूएचवी के साथ ही हो। तो इसके साथ मुझे बाकी जगह पर पार्टिसिपेशन करने में थोड़ी दिक्कत होती है कभी-कभी, पर ये भी ध्यान आता है कि बाकी जगह भी ह्यूमन बींग्स ही है और रेस्ट ऑफ द नेचर ही है। तो आ, मैं बहुत फेवरेबल एनवायरनमेंट चाहूँगी तो जो गड़बड़ हो रही है वो ध्यान में नहीं आएँगी। जैसे मैंने अगर सोच लिया कि पूरा टाइम मुझे वर्कशॉप में ही रहना है, तो घर आने के बाद जो गड़बड़ होती है आ, मैं इस वर्कशॉप के बाद बहुत ये मन बनाकर आई थी कि घर पर मुझे बहुत अच्छे से सब करना है और बहुत फ्लक्चुएशंस हुए दूसरे ही दिन, उस पर भी ध्यान गया। तो ये लग रहा है कि कार्यक्रम जो चलाना है वो मुझमें चलाना है। मैं बहुत सारा प्रयास बाहरी कार्यक्रम पर भी अब, ही अभी निर्भर हूँ। तो वो इसीलिए मेरा कमिटमेंट ये बन रहा है कि मैं स्वयं को समझने के लिए समय की जो बात है, जैसे पाँच मिनट से लेकर एक घंटे तक, तो वो अपने में करना है जब कोई बाहरी प्रभाव नहीं है, अपने आप के साथ बैठ, मतलब शरीर के साथ बैठकर अपने आप में होकर वो काम करना है। उसके लिए कुछ ड्यूरेशन मुझे ग्रेजुअली इंक्रीज करना होगा। सीधा एक घंटा कहती हूँ तो उस पर रह नहीं पाती हूँ, ग्रेजुअली करना है। और ये वैभव के रूप में जिम्मेदारियों के साथ परस्परता का अगर ध्यान दूं तो ये पूरा प्रोसेस बिना वॉलंटियरिंग के पॉसिबल ही नहीं हो पाता, उतना मुझे अब लगता है। अगर मैं सिर्फ वर्कशॉप ही करूं अटेंड, तो फिर जो चेंज शिफ्ट देखना है वो नहीं हो पाता है। तो वो वॉलंटियरिंग के साथ बहुत अच्छे से होता है। तो कमिटमेंट के रूप में ये दो घंटे का समय हर दिन एवरेज ऐसे मैं रख सकती हूँ और उसी के लिए मेरा प्रयास है। अ, अभी मुझे ये भी ध्यान आता है कि कई सारे काम है जो मैं करना चाहती हूँ, पर मैं अ, वो सेल्फ रेगुलेशन की फीलिंग में बहुत फ्लक्चुएट होती हूँ और मेरे कल्पनाशीलता का मेरे शरीर पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। तो उसके तहत मैं बहुत रेस्ट्रिक्टेड हो जाती हूँ। पर पॉसिबल है ये शिफ्ट मैं देख पाती हूँ कि जब भी मैं ठीक रहूँ, सेल्फ रेगुलेशन की फीलिंग पर भी ध्यान दूँ, उसके अनुसार पूरे दिन का शेड्यूल बनाकर शरीर के प्रति जिम्मेदारी भी फुलफिल करूँ, तो बाकी सारे काम मैं ठीक से कर पाऊंगी। अम, पहले मुझे ये भी डाउट बना रहता था कि हम हर समय हारमोनी में रहेंगे तो कैसे होगा वो, और कितना बोरिंग हो जाएगा। तो मुझे कल का ही एग्जाम्पल ध्यान है कि वो मैंने निर्णय लिया था कि मुझे हृदय के साथ वो जो भी करे उसके साथ बना रहना है। तो आ, मैंने मैं चाह रही थी कि वो पढ़ाई करे, तो मैंने उसकी बुक खुद उठाई। मेरे बाकी सारे काम, मुझे लग रहा था कि मुझे कितने सारे काम है, उन सबको साइड रखा और मैंने बुक ली और फिर उसको बोला कि हमें पढ़ना है साथ में, आ, मैं पढ़ रही हूँ। तो वो आकर बैठी, फिर वो बहुत सारा मूव करती रहती है, उसके साथ मैं ये देख रही थी कि मैं कितना फ्लक्चुएट होती हूँ। पर जब मैं ये हारमोनी में रहती हूँ तो अपने आप में और बाहरी जगह पर जो एग्जैक्टली करना चाहिए वो करती हूँ। गुस्सा करने मतलब उसको अगर कहना है फर्म होकर कि नहीं अब पढ़ना है, तो वो भी ठीक से कह पाई। जब उसको निकलना था उस उधर से, तो मैं बहुत इजीली उसको छोड़ पाई। और अब मुझे ये लग रहा है कि हारमोनी में अगर मैं बनी रहूंगी पूरा समय, तो जो जो करना चाहिए एग्जैक्टली वही कर पाऊंगी, और उसके लिए मुझे प्रयास निरंतर करना है।
और इस पूरी जर्नी में हर एक यूएचवी के साथ जो वॉलंटियरिंग एक्टिविटी हुई, हर एक व्यक्ति के साथ जो इंटरेक्शन हुआ, उसने मुझे बहुत बहुत हेल्प की। तो सभी के प्रति बहुत बहुत कृतज्ञता, सभी का आभार। धन्यवाद भैया।
तो अभी मैं शर्मिला दीदी को आमंत्रित करता हूँ कि हमें निधि दीदी के शेयरिंग के बारे में गाइड करें। दीदी, ओवर टू you.
जी नमस्ते सभी को। नमस्ते निधि जी। बहुत ही अच्छी शेयरिंग आपकी। हर बार जब आप शेयर करते हो तो मुझे वो दिखता है कि कितनी बारीकी से आप हर स्टेप को अपने अंदर देखते हो और इतनी ईमानदारी से आप उस बात को रख पाते हो। ये बहुत बड़ी बात है। अक्सर शुरुआत में हम ऐसा करते हैं कि जो हमें ठीक लगता है उसको हम बता देते हैं और जो इतना ठीक नहीं लगता उसके ऊपर से हम हल्के से निकल जाते हैं। लेकिन आप हर बात को इतनी गहराई में देखकर, इतनी बारीकी से और इतनी ईमानदारी से बता पाती हैं। ये मुझे हमेशा जब आपकी शेयरिंग सुनती हूँ तो ये ध्यान जाता है कि कितनी बारीकी से आप इस पर ध्यान दे रहे हैं। शुरुआत में अक्सर ऐसा लगता है, बहुत से पार्टिसिपेंट्स को ये ध्यान गया होगा कि शुरू शुरू के जब सेशंस होते थे, जब हमने पहली बार सुना या दूसरी बार मॉर्निंग सेशन में अटेंड किया, तो लगने लगा कि हाँ कुछ कुछ बात दिखी और तीसरे टाइम तक हमें लगा हमें तो सब समझ में आ गया, सब दिख रहा है। लेकिन जब और बारीकी से देखते हैं और सूक्ष्म जाते हैं तो फिर दिखता है कि हमने स्थूल को ही कुछ और मान लिया था, और जैसे जैसे हम बारीकी से अंदर जाते हैं तो हमें और गहराई में दिखाई देता है कि अभी हम वहां पहुंचे नहीं जहां हम सोच रहे थे कि हम पहुंच गए। तो ये सब स्टेप्स आप जब शुरू से, आपकी फर्स्ट शेयरिंग से ही बहुत कुछ मुझे लगा कि आप उस, अ, उस चीज में फंसे नहीं हो, आप बहुत बारीकी से शुरू से देख पा रहे हो कि ना क्या चीज अभी कितनी सारी और कमियां हैं, कहाँ तक हमें पहुंचना है और कितना कुछ हमने अकम्प्लिश कर लिया है, वो भी एक बात है।
तो मुझे लगता है कि हर शेयरिंग में आप वो बता पाते हो कि अब पिछले शेयरिंग के कॉन्ट्रास्ट में अब मैं और कितना देख पाई हूँ और क्या और बारीकी से देख पाई हूँ, और ये सब बहुत इम्पोर्टेंट है सभी के लिए। तो मुझे लगता है कि बहुत ही इंस्पिरेशनल और बहुत ही एक तरह से ना, जो जिस गहराई में हम सबको देखना है उसकी बात आपने कही। एंड ऑफ कोर्स आप, आप छोटी बच्ची के साथ में इतना सब कर पा रहे हैं, हम लोग कितने सारी जगहों में मिले हैं, तो घर का देखना ऑफ कोर्स ये भी है कि ना आपके मतलब पार्टनर, आपके स्पाउस का इसमें बहुत योगदान होगा। आपकी बेटी से भी मिले हैं, इतने ना छोटी उम्र में भी आप उसकी देखभाल करना, मतलब वो अभी छोटी उम्र की है, उसका देखभाल करना, उसके बारे में सोचना, उस पर भी ध्यान रखना और कंटेंट पे भी ध्यान रखना, पार्टिसिपेशन भी बनाए रखना, ये सब बहुत ही कमेंडेबल है। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं आगे के लिए भी, और अपना अपने में काम और जो प्रोजेक्ट्स में आप इतना समय देते हैं वो सब के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी धन्यवाद दीदी, आपने वो सही कहा कि हाँ, अ, मेरे हस्बैंड चिराग जी बहुत ही अ, स्थिर और अच्छे इंसान हैं और उनके लिए अ, ये मुझे समझ आया कि वो इतने अच्छे हैं, वो यूएचवी के बाद ही हुआ है। और मैं उनका बहुत ज़्यादा जिक्र नहीं करती हूँ शेयरिंग्स में, क्योंकि मुझे इतना अश्योरेंस है कि मेरे बहुत सारे फ्लक्चुएशंस भी जब भी हो पर फिर भी वो हमेशा बने रहते हैं। और फिजिकल फैसिलिटी के लिए भी मुझे बहुत फोर्स नहीं करते हैं अर्न करने के लिए या ज़्यादा काम करने के लिए, और पार्टिसिपेशन के लिए बहुत मोटिवेट भी करते हैं। और वैसे ही मेरे इन लॉज फैमिली भी, मेरे मदर इन लॉ भी मुझे बहुत अ, ऐसे अ, कहते हैं कि वर्कशॉप में जाओ तो मेरी तरफ से साड़ी लेकर जाना, या फिर मैं रिद्या का ध्यान रख लूँगी, तुम बिल्कुल भी चिंता मत करना, सुबह निकला करो, शाम को मत आया करो। ये सब इतना शिफ्ट हुआ है दीदी के अ, मुझे लगता है कि ऐसा ही जीना मेरे लिए डिजायरेबल है कि मैं फीलिंग्स के प्रति अवेयर हो पाऊँ। और U H V three particularly जब हम मिले थे तो ये काम किया था कि उनके लिए और मदर इन लॉ के लिए मैं लिख पाई थी और उनसे शेयर भी किया था मैंने। तो वो आ, किसी भी आ, मुझे लगता है पेरेंट के लिए ये बहुत आ, अच्छा बना रहता होगा जब मैंने उनके साथ शेयर किया और उस फीलिंग के साथ मैं उनको मिली।
तो ये बहुत अच्छा है। और दूसरा दीदी कि आप सभी का इतना साथ मिलता है। हम, मैं अब इतने नाम लूँ तो वो समय नहीं रहेगा, पर मुझे लगता है जितनी जितनी बार मैं चूकी हूँ उतनी बार आ, हमेशा मेरे साथ कोई खड़ा हुआ है और मुझे संभाल रहा है। तो मैं जब भी यूएचवी की जर्नी के बारे में वर्कशॉप में भी जब सब लोग प्रोसेस का पूछते हैं या कुछ बात होती है तो मेरा उतनी बार ध्यान जाता है कि आ, बाकी प्लेसेस पर, वर्क प्लेस पर जो संभालना है वो नहीं हो पाता क्योंकि हम सभी मान्यता में होते हैं। पर जब यूएचवी फैमिली में आते हैं तो इतना एक दूसरे के लिए खड़े रहना होता है जो इस पूरे प्रयास में लगे रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। और कई बार मैं कितने सारे काम है जो नहीं कर पाई, तो मेरा वो आलस का संस्कार है और अपने में ही बना रहने का संस्कार है, अपने आप को विक्टिम फील करने का संस्कार है। इन सारे संस्कारों को मैं देखते हुए भी देखती हूँ कि पर टीम मेरे लिए हमेशा खड़ी है। तो वो सर जो बात सेल्फ टीम और फिर सोसाइटल डेवलपमेंट की सीक्वेंस की बात करते हैं, वो भी एक बहुत ही बड़ा उपकार रहा है। और दीदी दूसरी बात ये भी कहनी थी कि जब भी मैं शेयरिंग के लिए प्रिपेयर भी करती हूँ तो मैं अपनी जर्नी को देख पाती हूँ और उसके साथ मेरा मोटिवेशन बनता है कि आगे बढ़ना चाहिए। क्योंकि जब पूरे सेशन में मतलब सुनते हैं कंटेंट को, अपने आप पर काम करते हैं, वो एक फेज, और दूसरा फेज जब इसको इवेल्युएट कर पाए कि इसकी वजह से क्या हासिल हुआ, तो वो प्रोसेस मुझे लगता है और भी इंडिविजुअली एनरिचिंग है। पहले मुझे लगता था कि शेयरिंग करनी है ताकि दूसरों को बताना है, पर वो इस बार और ध्यान में आया कि शेयरिंग से मैं खुद बहुत आराम में आती हूँ देख कर कि इतना ठीक हो पाया और आगे अब जर्नी को कंटिन्यू करना है, इसका मोटिवेशन मिलता है। बहुत thank you दीदी।
ठीक बात है। कॉम्प्लीमेंटरिटी यूएचवी में ना, सारी टीम में बहुत बड़ी बात है। हम सब बात करते हैं उसकी और जीने में भी लाते हैं। छोटे छोटे एग्जाम्पल्स में दिखाई देता है। कल ही जैसे शाम में जो मीटिंग चल रही थी उसमें कॉलिंग की बातें हो रही थी कि पार्टिसिपेंट्स को कॉल करना है बताने के लिए ना, तो उसमें भी इतनी छोटी सी बात, एक होता है कि मैंने अपना काम कर लिया हो गया, बट कितने सारे आपने भी और कितने सारे और पार्टिसिपेंट्स ने भी बोला था ये अपना मेंबर्स ने के टीम मेंबर्स ने कि दूसरा शायद व्यस्त है, क्या हम दूसरे का कर सकते हैं, हम भी उन उनका काम थोड़ा ले लें तो सहायता हो जाएगी। ये ये चीजें ना इतनी छोटी छोटी बारीकी चीज, छोटी बातें लगती हैं, बहुत छोटी बातें लगती हैं, लेकिन इन्हीं से दिखता है कि ना ये जो संबंध है ये दिखाई दे रहा है और दूसरे के लिए अपने अंदर भाव कैसा है। तो मुझे लगता है कि यही जो ना हम सब अपने अंदर वैसा भाव लाएंगे तो सुखी रह पाएंगे और सबके लिए ये बहुत अ, हर बार इस इन चीजों पर ध्यान जाता है तो लगता है कि यही है तरीका जीने का, जैसे आप कह रहे हैं ना। बहुत अच्छा।
जी दीदी, धन्यवाद।